सब्सक्राइब करने वाले हैं के साथ में इंग्लिश मीडियम के लिए इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स है उनके लिए सब्सक्राइब करने वाले हैं साथ में पूरा पीपर डिसक्राइब करेंगे कहां पर क्या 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 नहीं है और उनके अंसर कौन सा रॉंग है कौन सा राइट है वो भी हम डिसक्राइब करने वाले हैं तो स्टार्ट करते हैं पहले जो स्टार्टिंग के 50 तो पहला कुछिजन है एक चेहीं कि वह उसमें से आप इस्ट्री वाले कुछिन जहां से स्टाट होते वहां से आप देख सकते हैं थेक है तो पहला कुछिन है एक प्धूपट कशानिय थेपाँ नमांट यह की नोड अप अरली सिल्क रूट ये एकदम सही है दूसरा है तो यह गलत है तो तीसरा वाला ऑप्शन गलत है तो इसमें क्या पूचाए कौन से स्टेटमेंट्स कर रखते हैं तो यह ऑप्शन इस दा करेक्ट आंसर अच्छा यह क्यों थर्व गलत है क्योंकि पहली साइट अफगानिस्तान में थी ती मिनारेट सबधी जाम सबसे पहली हरिटेट साइट बनी थी अच्छा पहली हरिटेट सिटी हैं इंडिया में तो एम्धाबाद बनी थी गुजरात की दूसरा एक और coronavirus इंप्टरिंट को सकत दूसरा है अजाज चत्रु नहीं थे भी बिसारते फिर तीसरा है पाटली पुत्र नहीं थी बाद में बनी थी राजगीर जो थी वह पहली कापिटल थी तो क्या पूछा है कौन सा स्टेटमेंट करेक्टर तो ए ओप्शन पूछाला तक्षिला में यह गलत है अवंती उजेन में है यह सही है तो क्या पूछा है करेक्टली मेंच कौन से है तो सी ऑप्शन इस दा करेक्ट आंसर प्शन नुबर फोर्त है दचौत हिंट सर्देश मुखी वेदर टेक्सेश कंसीव दिया जाता था शिवाजी महाराज क टाइम पें दिया जाता था ठीक है यह रविण्यू टेक्सेश थे फिर फिफ्ट नंबर का दरीन ऑफ चंद्रगुप्त वन स्टार्ट इन दे यह चंद्रगुप्त वन का टाइम कब स्टार्ट इंपायर की बात कर रहा है तो 320 AD में स्टार्ट हुआ था ठीक है क्वेशन न डूत्रवी पोलाक युकॉष्चू थी और राशक्त था थार्ट में और दे साता है रहता है उनेaty संक्राचार्या ने लिखा है कि अपने हिंदू फिलोसफी के सारे गुरु पड़ेज़ उसमें डिसकस किया होगा उत्रमिमांसा जो है वो संक्राचार्या ने लिखा है तो हर्षवर्धन जो थे वो लास्ट हिंदू एंपेरर थे इंडिया के उसके बाद डली सलतनत का रूल जो है वो स्टैबलेश हुआ था तो क्वेश्चन नमबर नाइन वाइसरोय ऑफ इंडिया बेंदा स्वदेशी मूव्मेंट वस प्रोक्लेम्ड ठीक है वाइसरोय ऑफ कौन थे जब स्वदेशी मूव्मेंट को प्रोक्लेम किया गया था तो स्वदेशी मूव्मेंट क्यों हुआ था बेंगॉल पार्टिशन की वज़े से हुआ था बेंगॉल पार्टिशन किस ने अनौन्स किया था तो लॉड कर्जन ने अनौन्स किया था इसलिए ए ओप्श तो इसका आंसर है बैटल ऑफ खानवा जो 16 मार्च 1527 को हुई थी और ये मेबार के राना सांगा के साथ हुई थी जिसमें बावर ने मेबार के राना सांगा को हरा दिया था और उस दिन से ये डिसाइड हो गया था कि अब हमारी इंडिया के ऊपर जो है वो मुगल का एम्पा को हराया था और इब्राहिम लोधी के साथ देली सल्तिनत को एंड कर दिया था क्वेशन नम्बर 13 को अमंग दा फॉलिंग इस दा ओनली फीमेल इस्टॉरियन तो राइट दा हिस्टॉरिकल अकाउंट अप मुगल पीरियद दूरिंग दा मुगल एम्पाय थी तो ये गुल तो ये जो भुक थी फिर्स इंडियन वार फिंडिपेंड़न थी काल माक्स ने लिकी तो अभी तक कि जितने क्वेशन साथ डिक हैं हिस्ट्री के काफी जादा येजी हैं आप एजी लिन को अड कर सकते हैं फिर क्वेशन नमबर फिफ्टीन को अमंग दा फॉलेंग इस डिस्कराइब जैस दा बेस्ट एंड ब्रेवेस्ट मिलिटरी लीडर ऑफिसर आपको पता है कि महरानी लक्षमी भाई जो थी उनके अगेंस्ट में थे यह सर यूज रॉस अगर आपने मनी करने का मूवी भी दे पुष्यमित्र सुंग को जो है वो जुनागर बनाया था फिर एंपेरर अशो का जो थे उन्होंने अपने मार्क ऑन गुज्रात थो इंस्क्रिप्शन ऑन रॉक्स नियर जुनागर दूरिंग अशो का भी उसी टाइम के उनी के चंद्रगुप्त मौरे के ही बेटे थे तो इस बज़े से वो उच्रात के साइड उनका था फिर गुच्रात के बाद वो अवंती आये थे तो इस बज़े से दूनों ही स्टेट्मेंट जो है वो करेक्ट है तो दी ऑप्शन इस दा करेक्ट आंसर बोथ बोट बन अन्टू आर करेक्ट वोग्सन नम्बर सेवन तीन दी अगरिए मुच्छ चेंट आपके ए इन अट इंशन इंडियन आर्किटेक्ट्च यस दा एज रिजल्ट आफ इंडियास का बिच रीजन तो खरोष्ट का यूज कर नापना एशन इंडियान या किटेक्ट्ट्च तो इस बांट इस के का रिजल्ट तो ग्रीज़। उ और फॉलिं स्टेट्मेंट्स रिगार्डिंग दा मौरियन किंग्डम के बारे में स्टेट्मेंट्स दिये हैं तो पहला है तो यह पहला वाला स्टेट्मेंट्स एक दम करेक्ट है दूसरा सीता द्यक्षा ओफिसर वस गीबन सुमंड रिस्पॉंसिबिलिटी तु लूक आफ्टर दे इनलेंड नाविगेशन यह गलत है कि यह बताती हूं यह सीता द्यक्षा ओफिसर जो है वह किसके इंचार्ज होते थे एंगरी कल्चर के इंचार्ज होते थे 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 ना की तो फर्स्ट उनली जो है वो करेक्ट है सेकेंड वाला जो है वह रॉंग है आपको यह करेक्ट पुछा या नॉट करेक्ट पुछा यह बहुत देखके आपको अंसर टिक करने हैं इस बार भी अगर आपने नहीं यह थोड़ा एंफिस नहीं दिया है तो next वाला एक्जाम जो मैं आपने बहुत सारे वीडियो में बताया है कि कर्रेक्ट और नॉट तरेक्ट कर आपको माग करना है क्वेशन नॉबर 19 फर्स्ट मराथा लीडर दामाजी गाइगवाड और कदम बांदे रूल ओबर दा टैरिट्रिस अफ गुजराथ विद गाइगवाड स्टैब्लिशिंग अस्ट्रॉंग प्रेजराथ हिस्ट्री का क्वेशन है तो यह वाला स्टेट्मेंट एकदम करेक्ट दूसरा है स्टार्टिंग इन एकद्ट्रोल अब दी रीजन अन्डिस डूमीन इन कंटीनूट अंटिल इंडिया इंडिपेंट्रेंट इन नाइटीन फर्टी सेवन तो यह वाला स्टेट्मेंट जो है वह गलत है ठीक है ब्रिटिश ने अपना कंट्रोल जो है वह इंडिय कि इंडिपेंट्नेंस हो गया था उसके बाद भी जूनागर में तो नहीं था लेकिन 1947 तक नहीं कंटीनू रह था तो यह वाला स्टेट्मेंट गलत है तीसरा है दा पूत्रीज में दियर वे तो गुजरात और इस्टैबलेश अपूटोल्स इंडिया सचाज दामंद्यू दाद्रा नागरा हवेली द्यूरिंग कॉलेनल एक्सपांशन यह सही है इस वज़े से इनको यूटी भी बनाया गया है तो कौन सा स्टेट्मेंट सही है तो फर्स्ट एन थ्री आर्दी करेक्ट स्टेट्मेंट क्वेशन नमबर 20 फ्रम दा फॉलिंग स्टेट्मेंट विच एक दम सही है दूसरा 1st May 1961, Gujarat was officially established as a distinct state and Amdabad was chosen its capital यह गलत है यह क्यों गलत है क्योंकि Amdabad को इन्होंने as a capital city नहीं बनाया था as a metro city of a largest city बनी थी लेकिन गांधी नगर को इन्होंने अपना capital बनाया था तो बी वाला option जो है वो correct नहीं है क्लियर चलो next question है question number 21 who among the following is regarded as the real founder of the Portuguese colonial empire in India तो कौन थे जो real founder थे तो Alfonso the Albakar की जो थे वो real founder थे Portuguese के इंडिया में चेक है question number 22 first governor of Bengal was the lord armrest चेक है दूसरा statement दिया है first governor general of Bengal was the variant Hesting चेक है तीसरा first governor general of India was William Bantic अब पूचा है कौन से statement के option एकदम सही है तो governor of Bengal जोते वो Robert Clive the lord armrest नहीं थे second option सही है third option सही है तो two and three are the correct option चेक है question number 23 when was the Hindu college कलकत्ता established तो Hindu college कलकत्ता कब established हुआ था 1817 में established हुआ था चेक है question number 24 who established the prathna समाज तो प्राधना समाज कब established किया गया था तो आत्मा राम पंडूरंग जो थे उन्होंने केशब चंद्रसेन की help से प्राधना समाज को established किया था चले question number 25 who is called लोखितवादी लोखितवादी किसे का जाता है तो यह बहुत famous personality है गोपल हरी देश्मुक इनको लोखितवादी का जाता है who had said let's go back to the Vedas यह किसने बोला था let's go back to Vedas यह question गलत है यह जो statement यह था let's go back to Vedas यह किसने दिया था स्वामी दयानन सरश्वति ने दिया था ना कि स्वामी विवेकनन ने तो यह question आप check out कर लिए जेगा यह wrong answer में हैगा फिर इसके बाद question number 27 which one of the following social reformers strongly opposed jury act of 1826 कौन से वो social reformer थे जिन्होंने jury act जो था उसको उसका strongly opposed किया था इसका answer correct है राजाराम मोहन रोय जो थे उन्होंने jury act of 1826 का strongly opposed किया था question number 28 pair showing early revolutionary movements related cases in India and the main person person concerned are mentioned below उनके बारे में बुला है और पूछा है कि कौन सा correct है तो मुझभपरफूर के conspiracy case में खुदी रामबास प्रफुल्ला चाकी ते एकदम सही है revolutionary chapter में है यह फिर नासिक conspiracy case में अनन्त लक्षमन कनहरे ते यह भी सही है लाहर conspiracy case में भगत सिंग राजगुरु और सुकदेव थे यह इनके लिए फासी की सजा भी इनको दी गए थी चिटा गॉंग आर्मरी red case जो था उसमें इसके साथ है तो हिंदुस्तान socialist republic organization इसको short form है HSRA भी बोलते हैं यह socialist बाद में वनी थी पहले हिंदुस्तान Republican association थी चारे के नाम से इनको जाना चाता था ठीक है उसके बाद question number 30 whose death coincided with the launch of non-corporation movement in 1923 2020 तो non-corporation movement launch होने वाला था उसके पहले ही लोक मानने ते लग जो थे बाल-गदर ते लग उनकी death way थी तो उनके साथ को insight करता था बहुत important questions है बहुत easy questions है ठीक है बहुत जादा tough category में आम इनको नहीं मानेंगे question number 31 which one of the three freedom fighters of India were hang to death in kakori train conspiracy case in 1925 तो कौन से थे kakori train conspiracy case में जिनको हैं किया गया था तो रौशन सिंग रामप्रसाद मिल बिस्मिल और अस्पा कुला खान इन तीनों को ही इसके साथ इसके साथ एक और परसंते जिनका नाम यहां पर मेंशन नहीं है राजेंद्र लहेरी ठीक है उनको भी hang to death की सजा दी गई थी question number 32 what was the name of the British officer who was sought by the Udham Singh Udham Singh नहीं किसको मार दिया था तो sir Francis Dyer को मारा था इनोंने Udham Singh नहीं क्यों मारा था यह जो हमारी लाला लजपत रहे थे उनकी death हो थी लाटी चार्ज में तो उनका बदला लेने के लिए नोंने मारे था question number 33 who was called by the British as the father of Indian unrest किसको father of Indian unrest बोला जाता है तो लोकमाने तिलक को बोला जाता है question number 34 any recent was associated with any recent किसके साथ associated थी to home rule league movement जो हुआ था जिसको any recent ने और बाल गंगदे तिलक ने स्टार्ट किया था तो इनके साथ associated question number 35 what St George was the first fort built by the British in India was located at madras में हैं और इसके अलावा कॉलकता मुंबई में भी दो और इस्टैबिश किया थे टोटल तीन important fort थे इनके कॉलकता मुंबई और madras में है question number 36 at the congress session at कौंसा session in December 1920 a compromise was worked out and the non-corporation movement was adopted तो कौंसा वो session था जिसमें non-corporation movement को adopt किया गया था तो वो नागपूर session था ठीक है question number 37 महत्मा गांधी रिट्रीच दांडी ओन किस तारिक को पहुंचे थे तो 6 April को पहुंचे थे clear 6 April 1930 को दांडी पहुंचे थे और वहां से उन्होंने अपनी दांडी मांट जो है वो start किया question number 38 which operation was carried out by the Sardar Patel to make a part of Indian Republic operation polo इनों ने start किया था है किस में include करने के लिए operation blue star किस से related है तो यह जो अम्रित सर वाली controversy हुई थी जो इंद्रा गांधी ने किया था बिंद्रा वाला को निकालने के लिए अम्रित सर टैंपल से operation blue star था था question number 39 who was when was Sardar Patel first appointed president of congress सबसे पहले को president कब बनेते congress के तो 1931 में बनेते और इसी session में इनोंने fundamental rights की भी बात की थी question number 40 when is the national unity day celebrated when is the national unity day celebrated? 31st October question number 41 the state reorganization commission was formed in 1953 to reconsider the demand for the language based state formation which was led by okay, the organization of 1953 was Faisal Ali chair question number 42 the troops raised by the emperor but not paid directly by the state and placed under the charge of manasabdar when known as okay, the troops were not paid directly by the state what we were talking about? we were talking about Dakhili what we were talking about Dakhili question number 43 which of the following statements about the effect of non-cooperation movement are true? which of the following statement about the effect of non-cooperation movement are true? the importance of foreign clothes are between 1921 and 1921 it is right, because these non-cooperation movements have been stopped by government तो इस बज़े से इंपोर्ट हो गया था बहुत सारी प्लेसे पर जो मर्चेंस और ट्रेडर्स थे उन्होंने रिफ्यूस कर दिया था कि वह फॉर्न गूद्स में ट्रेड नहीं करेंगे और फाइनेंस फॉर्न ट्रेड के साथ नहीं करेंगे फिर तीसरा प्रोडक्शन आफ इंडियन टेक्स्टाइल मिल जान था है था है यह भी सही बात है क्योंकि फॉर्न गूट्स नहीं ले रहा है तो इंडियन टेक्स्टाइल को ग्रोग किया था नौन कोपरेशन मुव्मेंट के दौरान तो तीन ही अप्शन्स करें तो अल अब दी अभावादी करेंगे तो जलिया बाला बैग मैसिकर अनृत सरमा सिकर का भुवा था यह तो बहुत इंपोर्टेंट बहुत इसी कोई था है था है तो हिस्ट्री के कोईशन तो बहुत इसी आए कि मेरे साब से स्वामी दयानन स्वरस्वती जते हैं उन्हीं को मार्टी लूथर ऑफ इंडिया बोला जाता है ठीक है क्वेशन नंबर 46 जो है उसमें उपनी सद्स जो है वो आर बुक और मतलब यह जो उपनी सद्स है वो किसके उपर लिखे गए तो यह फिलोसफी है जैसे कि हमारे यह है क्या बोलते हैं वेध है वैसे उसी में उसी में ही उपनिशाद भी बने हुए और उपनी शद्स जो है उपनी फिलोसफी के उपर मने हुए ठीक है तो क्वेशन नमबर 47 वाज दा मेल गोड वर्शिय बश बादी इंडिया इंडिया स्वें इंडिया गोड को दो है वो कॉन के इसको ब्रिटिश क्राउ इसको बुला जाता हैर 사 side उसको बुला जाता है एस के बाद 1857 का रिबॉलि तब त्हम इसको सा इसके पास चल गया है इसलिए इसको ब्रीटिश क्राउं के बुला जाता है question one तो यह तो गलत है रिगवेदा में काव को मेंचन बहुत बहुत किया गया है लिकिन ऐसा नहीं किया गया है और किसी अनिमल को मेंचन नहीं किया गया है अनिमल को मेंचन नहीं किया गया है लेकिन बाकि और सारे अनिमल्स है इन सब को मेंचन किया गया है चीक है Q2. Vedic people frequently pray for Praja and Pasthu बत्चों की और कैटल की पूजा करते थे पशू की पुजा करते थे तो कौनसा statement correct है तो second only is the correct answer. यह सही है Q2. The first battle of Tarain is related to किस-किस दिए थी बात्राइण के बीच में हरना किस किस दो हुई थी Пषरकिराज धुष Schnee यही वही बैटल थी जिस के बाद जिसने सीट वहाउए है कि हमारी इंडिया मेश मय बोरा है कि हमारी इंडिया में इंडिया में 윽े यही देशार्rage बैटल अफ प्लासी ने डिसाइड कर लिया था कि हमारी इंडिया में जो है वो इस्ट इंडिया कंपनी का रूल स्टैब्लिश होने वाला है तो यह सारी जो बैटल थी वो हमारी इंडिया में बहुत सारे चेंज़े लेकर आई थी अच्छा एक और चीज अगर आप 2024 के जीपेसी एक्जाम की तयारी करें तो हमारा सिविल सिगनल अप्लिकेशन पर जीपेसी का क्रैश कोर्स है जिसमें लाइफ टाइम बैलिडिटी के साथ आपको वो कोर्स मिलेगा जिसमें हमने सारे सब्जिक को कवर किया है प्लस फ्री स्टेडी मटीरियल भी है अगर आप जोइन करना चाहते है तो सिगनल डाउनलोड करके उस को चेक आउट कर सकते हैं न्यू यह उफर भी है आप न्यू ट्विंटीटीफूर कोड यूज कर सकते हैं तो आपको वो कोर्स जो है सिर्फ और से 1499 रुपीज में में चलिए तो यह 50 क्वेशन जो है वो हिस्ट्री से जो है तो इसे एक लिए 40 प्लस ग्वेशन जो है वो सही किये होंगे हिस्ट्री के अब नेक्स सेक्षन की तरफ हम चलते हैं जी एस पान के क्वेशन नंबर 51 से स्टार्ट होता है तो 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 पॉलिंग स्टेट्में रिगार्डिंग दा पंडित भीम से इं जोशी चेक ह जी है वाज़ा कंटेंप्ररी अब दी गंगु बाई हंगल सिंगर अब दी किराना घराना ओफ दूस्तानी क्लासिकल तो यह म्यूजिक के उपर क्वेशन है तो यह आर्ट अ कल्चर का क्वेशन है और पूछा गया कौन सा स्टेट्मेंट करेक्ट है तो दोनों ही औप्शन टैमेंस स्टे नहीं अथिक्वक टिया है तो है तो सब्स्क्राइटोन म्युलिख अवार्त की में कीशन आटे ओड़ दे डिहीं दाफ इशन ही इसको अवार्ड करता है, वर्ड चेस्ट और यह उसका नाम है, वह इसको ओर्गनाइज करती है, मतलब अवार्ड करती है, Q2 नब तो, 2 वाल स्टेट्मेंट तो गलत है, अगर इस प्लेयर ने चीटिंग नहीं की होती है, तो कॉंसा statement correct है पुछा गया है तो first and third दूनों ही correct है second wrong है क्योंकि sport federation के दौरा नहीं दिया जाए ज़ा है चेस federation के दौरा चाली question number 53 consider the following statements regarding Amir Khushro यह भी आर्ट and culture का question है तो ही introduced new musical rock such as the Gora and Sanam भी एक दब सही है दूसरा ही evolved a new style of light music known as the Kabalis by blending Hindu and Iranian system यह भी सही है यह भी सही है he ordered the book Tughlaq Nama यह भी सही है कॉंसा statement correct पुछा है तो तीनों ही options वह है वो correct है question number 54 consider the following statements regarding the moral painting in India तो moral paintings के बारे में पुछा गया है तो पहला है moral paintings can be found in both the natural caves and rocket chambers यह एक दम सही है these paintings are secular in nature यह गलत है secular नहीं है moral paintings okay moral paintings are unique because of their small size which can be contained on the paper moral paintings होती है वो unique होती है उनका small size होता है उनका small size होता है उनका small size होती है तो 1 second okay small size में तो बिल्कुल भी नहीं होती है क्योंकि यह रॉक कट चेमबर में पाई जाती है और even papers पे नहीं होती है और इनको बनाने के लिए natural colors का भी यूज किया जाता है यह 3D में भी बनाई जाती है यह एक ऐसी art मुराल paintings only kind of art है जो और यह 3D में भी पाई जाती है और यह अपने shape को alter और space को भी शेयर कर सकती है और यह natural resources जैसी कि टेराकोटा हो गया चॉक हो गया रड अक्रे हो गया यलो अक्रे हो गया इन सब को animal fat के साथ mixing करके color pigment के साथ बनाई जाती है ठीक है तो third वाला option भी गलत है अब पूछा किया correct statement पूछा है तो first only is the correct answer चाहिए question number 55 जापी, zorae and gamosa are primarily associated with which state यह 3D किसके साथ associated है तो correct answer is asam चाहिए आसाम के साथ associated है अब यह क्या है वो भी मैं आपको बता देती हूँ जापी जो है वो तो head होती है जोरे ही जो होता है वो एक lamp की तरह होता है और गमोसा जो होता है तो जो टॉबिल की तरह होता है जो बॉड़ी को च्लीन करने के लिए यह तीनों आसाम की असाम से ही associated है question number 56 which of the falling sites of Indus Valley Civilization are located in India कौनसी साइट से इंडस्वली civilization की जो इंडिया में located है तो Mohenjudhar यह तो पाकिस्तान में है राखी गड़ी इंडिया में है गनेरी वाला यह भी पाकिस्तान में है ढूलावीरा बुझरात में है तो 2nd और 4th यह दोनों अवेलेबल है पूछा किया correct answer पूछा है तो B option is the correct one question number 56 consider the following statement regarding the Vanshubha festival Vanshubha festival से कौन से statement जो रिलेट करते है Vanshubha festival is celebrated in the Carby Anglong district of Assam यह सही है it is celebrated by the Tiva tribesmen यह भी सही है तो correct statement पूछा है तो B 1 & 2 बोनों ही correct options है यह news में था इस बज़े से यह paper में आपको देखने को मिल रहा है question number 58 consider the following statement regarding the Mangar massacre Mangar massacre के बारे में पूछा गया है तो Indian history में Mangar massacre took place after the Jaliyawala Bagh massacre तो यह गलत है तो देखो पहला वाला जो statement है वह गलत है क्योंकि Mangar massacre जो है वह 1913 में हुआ था November 1913 में हुआ था तो जलिया वाला बाग massacre बाद में हुआ है Mangar massacre पहले हुआ है फिर दूसरा तो पहला statement तो गलार है दूसरा इस रिफोर्ट तो इस आदिवासी जलिया वाला बाग विच अंडर्ड और बील ट्राइब बिंग किल्ड़ ब्रिटिश पोर्स यह सही बात है पंद्रा सो वील्स को मार दिया था क्योंकि यह बॉंडड लेबर को हटाने की बाद दिमांड कर रहे है ठीक है अब तो यह वाला statement सही है दूसरा दा हिल्स अब Mangar is located on the border of Rajasthan and Gujarat तो अराब्री hills के वहाँ पर यह मांगर hills आती है तो यह वाला statement भी एकदम सही है तो इंडिया इस टोडिशनल आट और उसकी स्टेट आसोशेटेट स्टेट पूछा और करेक्टली मैच्ट कौन सा यह पूछा गया है तो संशी आर्ट जो है वो यूपी की है एकदम सही है दूसरा गॉंड आर्ट पेंटिंग जो है वो मद्यप्रदेश है क्योंकि गॉंड जन जाती है मद्यप्रदेश में पाई जाती है वहां की आर्ट पेंटिंग फेमस है तो यह भी सही है रोगन पेंटिंग राजस्तान इस बुक इस इन्दी संस्कृत वस रिटन बाइ गदम सही एक अधिया ने लिखी है फिर है दा मैनुस्क्रिप्ट ऑफ इसकोवर्ड बाइडी जेम्स प्रिंसेप यह ले थे जेम्स प्रिंसेप ने तो अशुका की पिलर्स को अधिसकोवर किया था उसकी लैंगविज को डिस Q 61. जुगलबंदी इंडांस इस वन अफ दी मेन अट्राक्शन इन जुगलबंदी जो डांस का है वो मेन अट्राक्शन इस चीज का तो एक कथक में होती है Q 62. Kaati Samu is an ancient Indian martial art originated in the state of Qati Samu जो है वो किस state का famous है तो अंधरकुदेश का famous है Q 63. Consider the following pairs of fog dance related community Fog dance और उससे related community के बारे में है अब आपको correctly matched पता करना है तो होजागिरी dance रियान community का एक दम सही है Biju dance जो है वो चक्मा community का ये भी सही है चिराव dance जो है वो मिजोस community का ये भी सही है तो correctly matched पुछा है तो D option is the correct answer Question number 64. The book पंच सिद्धान्तिका ये किसने लिखी है तो बरा मिहर ने लिखी है पंच सिद्धान्तिका ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए गुपता एंपायर के time की ये बात है Question number 65. Which of the following were some of the chief characteristics of the vision agar temple architecture ठीक है पिलर ये गलते इस sculptures भी pillars पे बने हुए थे तो correct answer क्या होगा first and second correct is third वाला wrong है Question number 66. Consider the following statement regarding the worldly paintings Worling painting derives its name from a small tribe inhabiting the remote tribal regions of the Maharashtra and Gujarat Worling painting जो है वो गुजरात की और Maharashtra लिए famous है एकदम सही है दूसरा है इस paintings are made mostly by the women as a part of their routine and auspicious celebration ये भी सही है Marry is the most recurring time of the worldly painting ये भी सही है तो correct answer पूछा है तो D option is the correct one Question number 67. Consider the following pairs पूपेट्री और स्टेट ठीक है तो correctly managed पूछा है तो ये पता करना है तो रावन चाया मनीपूर ये गलत है क्यों रावन चाया मनीपूर में गलत है तो आपको बताती है रावन चाया बिलॉंग टू विच स्टेट रावन चाया जो है वो मनीपूर का नहीं है उडिसा का फेमस है इस बज़े से ये वाला ऑप्शन गलत है यमपूरी बिहार का है ये सही है तो पाबकूतु जो है वो कैरला का ये भी सही है थोलू वो मलाता ये अंद्रप्रदेश का ये भी सही है तो डी ऑप्शन इस दा करेक्ट आंस है प्रशन नमबर 68 इन इस सेवंध और एट सेंचुरी घटीकास बेर ठीक है तो ये एक एक एजुकरिशनल इंस्टिउशन हुआ करते थे जो टेंपल सेट है चोटे थे लिपन घटीकास बहते थे थे प्रशन नमबर 69 चंसेडर दी फॉलिंग स्टेटमेंट पहला है दोकरा ये रहलत सेटरर करते ही एक जिस लोस्टनेट चास्टिंग कस्टेग है क्यों सही है तो थे लोस्ट वेक्स टक्निक टक्निःक जो स्टाइक श्टीक से इस ही बनाया जाता है और ये दॉक्रा ढ़ाम करए एक परसंता उनके नाम पर किंभी ऊस लिए की दिस डही खेंजर मог तो यह वह वह ओसंट इस इंडिया और इस्टेल प्राक्टिस की चाती है वह अर्टिशन इन दे सेंट्रल और इस्टर इंडिया और यह दो करा आर्ट जो है वह फेमस है बेस्ट पेंगॉल उडिसा के साइड में यह यह बंद ऑफ दी अर्लियस्ट अनों लॉस्ट वैक्स चाहिए आप सजेशन में डाल सकते है मैं भी डालों की सजेशन में क्वेशन नम्मंगं ममंंगं वास तुंटी इंड जान एट कर देशिब व शय विच व कारव पड़िटी अगंडी वीडिवग्ध जी और वे लगड़िवट एट वार्व यह व फैस्ट अटू पाल बैस चले, question number 72, statement वाले question से, statement 1 दिया है, भावनात महादेव मेला is held at the भावनात महादेव temple, situated at the foot heels of the mount girna in the city of Joonagad, एक दम सही है, दूसरा, चित्र विचत्र मेला in the gujarat held at the village of the guha khari in suvarna kahta district of the border of Rajasthan, is a unique fair held a fortnight after police celebration, यह भी सही है, this fair is held every year at the Bautha, where two rivers savaramati and the Batrak meet, ठीक है, Bautha fair site is also known as the Saptasangit, ठीक है, fair is held during the Kratika Purnima, Kartik Purnima, full moon night of the gujarati month of Kartik, ठीक है, Kartik month में याता है, तो तीनों ही option जो है, वो correct है, question number 73, name of the author and his constitution is mentioned below which is not correctly matched, ठीक है, author का name दिया और उनका contribution दिया गया है, तो कौन सा correctly matched नहीं है, तो गोबर्धन मादवरामत्र पाठी ने लीलवती लिखिया, life यह भी सही है, के मुंची ने कृष्ण अवतार लिखिया, यह भी सही है, पन्नालाल पतेल ने भांगया भीरु लिखा, भांगयाना भीरु बोलता है, उसको वो भी सही है, मन्नु भाई पांचोली ने अंचा लिखा यह गलत है, question number 74, name of the author and his contribution is mentioned below, make them correctly, match them correctly, correctly match करना है, तो first का, रामधारी सिंह दिनकर, इनका है, इननोंने लिखा है, रश मिराती, फिर मैथी शरन गुपत जी, उननोंने लिखा है, भारत बारती, फिर सूर्यकांत्र पार्थी निराला, इननोंने क्या लिखा हुआ है राम की शक्ति पूजा, फिर महादीवी वर्मा जो है, उननोंने लिखा है, निलकंट, ठीक है, तो इसमें first का, D, second का, C, तो A, आप्शन जो है, वो correct answer है, question number 75, from the below mentioned pair, which pair is not correct, कौन सा pair जो है, वो correct match नहीं है, आरके नरायना, स्वामी एन फ्रिंड्स थे, ठीक है, सही है, पाइन आमेर लिखा, ये भी सही है, ठीक है, कौन सा करेक्टी मैच नहीं था, वो हमें लोगोंने डिसक्स कर लिया है, 76, match the following folk music forms with their origin states, ठीक है, folk music और उनके state पताना है, पनिहारी जो है, वो कहां से मैच करता है, राजस्थान से है, बनावन जो है, वो कहां से बिलों करता है जमु एन कश्मीर से, पोवाड़ा जो है, वो कहां को बिलों करता है, महराश्र को, और पाइस सोंग जो है, वो कहां को बिलों करता है, मद्धिर प्रदीश को, तो इसलिए B option जो है, वो इसका correct answer है, question number 77, consider the following statement, धुरुपद is an old style of Hindustani singing, traditionally performed by the male singer, ये एक दम सही है, तप्पा music was adopted from the medieval Persian music, ये गलत है, तो कौन सा correct statement जो है, तो इस option is the correct answer, question number 78, consider the following statement, with reference to the Hindustani classical singer, बेगम प्रवीन सुल्ताना, जो है, बेगम प्रवीन सुल्ताना के बारे में पूछा है, तो बेगम प्रवीन सुल्ताना जो है, वो एक आसामी इस Hindustani classical singer थी सही है, she is a member of the Patiala Gharana, ये भी स तो correct statement पुछा है, तो first and second only is the correct answer, question number 71, ये थोड़े twisted question आया, art and culture वाले, history question easy थे, art and culture थोड़े tough आया, statement 1, जो है, Gujarat Library Association was formed in 1939, it has two cultural libraries, ये statement सही है, दूसरा, one is Gujarat Vidya Peet at Ahmedabad, which is a state library, a non-governmental library run by autonomous body, ये भी एक दम सही है, जो लोग Ahmedabad में रहे तो उनको पता होगा, statement 3, the second one is the Baroda Central Library, Baroda, थीक है, तो तीनों ही statement है, वो correct है, question number 80, who made the first fully indigenous silent feature film in India, तो कौन सी बनी थी पहली fully indigenous silent feature film, तो दादा साहे फाल के फिल्म बनी थी, दादा साहे फाल के फिल्म बनी थी, दादा साहे फाल के ने पहली indigenous silent feature film बनाई अचा, वो movie कौन सी थी, वो भी आपको पता होना चाहिए, तो राजा हरिशु चंद्रो नाम से वो movie थी, जिसको दादा साहे पाल के ने बनाया था, question number 81, the pair showing the film personality and the film I mentioned below, which is not correct pair, कौन सा correct pair नहीं है, शदर्दांगर हिलारो सही है, आरो ही पतेल ने लवनी भवाई, तीक है, जोश्री ने शुब आरम बनाया थी, और अलीशा प्रजापती ने पहिलो देवाई थी, ठीक है, चलो, question number 82, pair showing the prominent temples and the state in which they are located, are mentioned below, कौन-कौन, prominent temples and state है, तो उनको match करना है आपको, पहला, रामेश्वरम temple, तो रामेश्वरम temple, तो रामेश्वरम temple, तो कहां सब को बता है, त तिरुमाला वैं, कटेश्वरा temple, तो यह कहां पर है, तो यह आंदरप्रदेश में आता है, फिर आता है, बद्रीनाथ temple, जो उत्राखंड में है, तो कौन सा करेक्ली मैच्ट है, फिर्स्ट वाल अग जो है, वो करेक्ली मैच्ट है, 83, consider the following statement regarding the Kalbeliya, Kalbeliya से regarding questions कोचे है, तो, it is of folk dance performed by the woman of the Kalbeliya community of Gujarat, गलत है, being in the popular musical instrument of this dance form, Kalbeliya में कोच्वरा गुजरात की कमूटिय, तो इसले पेला statement गलत है, being popular musical instrument used किया जाता है, यह सही है, यूनेस को ने कलबेलिया फॉक सॉंग एंड डान्स को रिप्रेजेंट किया था इंटेलिजीबल कुल्च्रल हैरिटेट अफ हम्यूमानिटी यह भी सही है तो सेकेंड और थर्ड जो है वो करेक्ट स्रेटमेंट है क्वेशन नमबर 84 पेर शोइंग फेर अंड डिस्ट्रिक आं मेंचेंड विलो विच इस नॉट करेक्ट पेर नहीं है पहला भंगु रियो यह चोटा उदेपो डिस्ट्रिक यह सही है फिर अक्त्रीजी नो मेलो मास्काडा डिस्ट्रिक यह भी सही है फिर नगधारो नो मेलो यह चलिए क्वेशन नमबर 85 सट्रिया इस अ क्लासिकल डान्स फॉम बविच स्ट्रिक आप इस बहुत फेमस प्रेशन आसाम से है विच बढ़ फिच विच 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 नहीं है तो इसका अंसर गोपुरा गोपुरा जोए वो नौर्थ इंडिन अर्टेंपल आर्टेक्चर इस अ है का फिचर नहीं है तो खीर बहुत है प्रेशन अपात है शिख ढुपुराम नहीं होता है यह साउथ इंडीन टेंपल इसके इस थाधिन वाला खीर भावानी टेंपल जो है वह कहां पे चुटी में लोकेट अथा यह था तो खीर भावानी टेंपल जो और जो कहां प्रम्से रिलेटर है क्वेशन नम्बर 89 हिस्टारिक चंद्रगरी फोड इस लोकेट इन वीच आप दी फॉलिंग स्टेट तो चंद्रगरी फोड जो है वह आंधर प्रदेश में लोकेट है चली क्वेशन नम्बर 90 दा काला घोड़ा आर्ट यह बहुत फेमस है काला घोड़ा आर्ट फेस्टिबल जो है किस से से असोशेटेट तो यह मुंबई में होता है प्रविशन नम्बर 91 पेर शोइंग दा प्रॉमिन फेस्टिबल एंड स्टेट तो फेस्टिबल और स्टेट को मैच करना है और बिलोग मेंशन पेर विच नॉट करेक्ट नहीं है यह पूछा है तो खराची पूजा फेस्टिबल मिजोरम से यह गलत है कांग चिंवा फेस् किसके साथ पांग और अर्वान से अच्छा रहा है किसने लिखा थो मुपनस इकवाल को सुचेटर सेन और बेंग ऑल्ग आता गर्विव typically जबर हो सुचितर Сेन शुचितर सेन य mãumda Q95. Which one of the following manuscript is included in the UNESCO's Memory of the World Register? Q95. Which one of the following manuscript is included in UNESCO's Memory of the World Register? Q96. Apart from India, in which of the following two countries, Tamil is an official language? Q97. The technique of the mural painting executed upon the freshly lead lime plaster is known as Q98. Pairs showing the prominent ports and the states in which they are located? Q99. Which one of the pairs are? Q99. Which one of the pairs are correct? Q99. Aamir, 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 Aamir. Q99. Which one of the pairs are correct? Q99. Consider the following statement. In this video, we will discuss 100 questions. This is part 1. Then we will discuss the next 100 questions. Then we will discuss the next 100 questions. Q99. Which one of the pairs are correct? Q99. They developed the Vaisara style of architecture. So, you have developed the Vaisara style of architecture. Structured temples in Ihor, Badami, and Patadakal. The administration was highly centralized. So, who were these people? So, this is Chalukyaz. Chalukyaz. Ihor, Badami, and Patadakal made temples. Question number 100. Consider the following statement regarding the Gint, Groomer, and Garva. Okay. What are the three? These are the three folk dances. All three dances performed by the women. This is wrong. If Garva is performed by the women, then it is wrong. If Garva is performed by the women, then it is wrong. All three dances belong to Rajasthan. If Garva is performed by the women, then it is correct. If Garva is performed by the women. The first is the correct answer. This is the elimination of the women. These are 100 questions. Then we will discuss the next 100 questions. In the next lecture, we will discuss the next 100 questions. Then we will discuss the next 100 questions. तो वीडियो बहुत जादा लंबा हो जाएगा यह सारे इंग्रिश मेडियम स्टूइंट के लिए हैं जिससे उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल सकता है इन क्वेश्टन को देखने के बाद तो आज के लिए इतना ही अगर आपको कोर्स करना है तो उसकी सारी डीटेल्स अगर आप उन से डेरेक्ली कनेक्ट होना चाहते है आपको इस प्रोविजनल आंसर की की पीडिएफ चाहिए तो हमारा टेलिग्राम चैनल की आप जॉइन कर सकते हैं वहां पे सारी पीडिएफ और अपडेट आपको मिलती रहेंगी रेगुलर बेसिस पे उसके अलावा क्र तो दविजनल आप प्ले स्टोर से डांटोड कर लीजे वहां पे राइश कूर्स अवयलेबल है और आपको जाके राइश कर सकते हैं अभी जैनवरी में आपको पूरी जैनवरी वन थाउजन रूपीस का उफ मिल रहा है तो आपको सिर्फ और से 1.99 में मिल रहा है वित फ् झाल झाल